अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Amima Kazi. शाम से ही मैं सोच रही थी कि चलो कुछ अच्छा बनाती हूँ, ऐसे सोचते सोचते फिर मुझे लगा कि चलो सोचने से अच्छा है चलो बना ही लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे बनाने आ गई हूँ डिनर। और आज की डिनर में मैं बनाऊँगी एक आसान सी मज़ेदार, एकदम बहुत ही आसान बहुत ही मज़ेदार सी चिकन का रेसिपी है, Chicken Keema Recipe. और उसके साथ बनाऊँगी नान रोटी। और मैं यहाँ पे नान बनाने के लिए ले ली हूँ आटा और मैदा मिक्स करके, और इसके अंदर मैं half tablespoon baking powder, half tablespoon baking soda और थोड़ा सा नमक और इसके अंदर दही डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद हल्का गुनगुना मिल्क में मैं थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा चीनी डाल के उसको मिक्स करके ये आटा को गूंद ली हूँ। और इस आटा को मैंने रेस्ट करने के लिए छोड़ दी हूँ। मैंने आटा को 30 मिनट्स छोड़ दी हूँ रेस्ट करने के लिए। और मैं पहली बार नान बना रही हूँ तो थोड़ा सा नर्वस भी हो रही हूँ कि ठीक होगा कि नहीं। जो आटा रेस्ट हो रहा है और मैं रूम में आ गई हूँ, थोड़ा सा आहान आपसे बातचीत हो रही है और यहाँ मैं भी थोड़ा सा बैठ गई हूँ। उसके बाद चिकन भी बनाऊँगी। और यहाँ बातें करते करते मैंने देखा कि देखो मैंने तो पायजामा को उल्टा पहन लिया, सुबह से पहन के घूम रही हूँ और किसी ने नोटिस भी नहीं किया और मैंने भी नोटिस <laughs> नहीं किया। अभी जब बैठ के देख रही थी तो देखा कि चलो उल्टा पायजामा पहन के बैठी हूँ। जल्दी जल्दी में ध्यान ही नहीं दी कि उल्टा पहन के बैठी हूँ। और आहान अब तो बहुत मजाक उड़ा रही थी मेरी। 30 मिनट्स हो गई है और उसके बाद मैं यहाँ पे चली आई हूँ आटा को देखने। और आटा देखिए इस तरह से लग रहा है और 30 मिनट्स हो गया है। यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा करके इसका छोटा छोटा करके पेड़ा बना रही हूँ। इसके बाद चिकन को मैं छोटा छोटा पीस कर ली हूँ और यहाँ पे चिकन को मैरिनेट कर रही हूँ। थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके रख दूँगी। और ये चिकन कीमा बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी बनती है। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल दे दी हूँ और यहाँ पे गरम मसाला दे दी हूँ सारी। उसके बाद मैं यहाँ पे प्याज को थोड़ा थोड़ा बारीक काट के इसमें डाल दी हूँ और प्याज यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा। और यहाँ पे देखिए तो गोल्डन ब्राउन हो गया है प्याज का कलर। और चिकन को ज़्यादा मैरिनेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, 10-15 मिनट इनफ है। जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा था तब तक मैंने यहाँ पे प्याज को लाल कर ली। उसके बाद यहाँ पे मैं सारा मसाला डाल रही हूँ। मसाला में है अदरक लहसुन का पेस्ट है, लाल मिर्च है, हल्दी है और नमक है और थोड़ा सा टोमेटो केचप डाल दी हूँ। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के मसाला को अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद मैंने जो चिकन मैरिनेट करके रखी थी वो मैं इसमें डाल दी हूँ। उसके बाद चिकन को बहुत अच्छे से भूनूंगी मसाला में और उसके अंदर हरी मिर्च 4-5 डाल दी हूँ। जैसे मतलब इसमें हरी मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसको भी मैं अच्छे से मिला लूँगी।
दूसरी साइड में चिकन को बनने में रख दी हूँ और यहाँ पे मैंने रोटी बना रही हूँ, नान रोटी, और इसको मैं अच्छे से बेल लूँगी। और दूसरे साइड में चिकन भी भून रहा है। मैं एक एक बार जा करके चिकन को भून रही हूँ और एक बार आके इधर आके मैंने फिर रोटी बना रही हूँ। और कढ़ाई भी मैंने चढ़ा दी हूँ क्योंकि अचानक से प्लान बना है कि नान रोटी और चिकन कीमा बनाऊँगी, तो बस लेट हो रहा है इसलिए मैंने जल्दी जल्दी कर रही हूँ। और यहाँ पे देखिए एक साइड में मैं पानी डाल दी हूँ और कढ़ाई तो अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद मैं रोटी को डाल दूँगी। और यहाँ पे फ्लेम हाई ही रहेगा और उस साइड में चिकन भी मेरा बन रहा है। ये जो रोटी के ऊपर बबल्स आ रहे हैं तो समझ लेना कि नीचे अच्छे से कुक हो गया है। और मैं फिर भी थोड़ा इधर उधर करके सेक ले रही हूँ। उसके बाद कढ़ाई को मैंने उल्टा करके सेक रही हूँ। और मैं पहली बार बना रही हूँ तो पता नहीं कि कितना अच्छा होगा। और मेरा कढ़ाई भी यहाँ पे थोड़ा पतला है और अगर हेवी कढ़ाई होती तो बहुत ही आसान होता। तो मेरा तो देखिए ये तो हो गया है, आसानी से उठ भी गया है। और जब दूसरा मैं बनाऊँगी तो वो कढ़ाई में चिपक जा रहा था। नान रोटी को देख के तो लग रहा है कि बहुत ही अच्छा बना है और सॉफ्ट भी बना है। और यहाँ पे देखिए चिकन भी हो गया है, वहाँ पे मैं पानी डाल दी हूँ थोड़ा सा और वहाँ पे पानी थोड़ा सा कम हो जाएगा, उसके बाद मैं चिकन रेडी। और यहाँ पे देखिए दूसरी तरफ फिर से मैंने और एक नान बनाने के लिए दे दी हूँ। और यहाँ पे इस नान को मुझे उठाने में थोड़ा प्रॉब्लम हुई क्योंकि चिपक जा रहा था, क्योंकि कढ़ाई थोड़ा पतला है। ये अगर जितना हेवी कढ़ाई होगा उसमें अगर ये आसानी से बन जाएगा। और नॉन स्टिक में तो एकदम ही नहीं होगा क्योंकि नॉन स्टिक का जो ऊपर का कोटिंग है वही उठ जाएगा। यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा छिल गया है। उसके बाद मैं थोड़ा थोड़ा करके रोटी बना रही थी और चिकन तो मेरा कंप्लीट हो गया है। और मैंने सबको कहा कि चलो बैठ जाओ और गरम-गरम खाना खा लो। और यहाँ पे देखिए मेरा चिकन भी रेडी हो गया है। और चिकन में मैंने थोड़ा सा कसूरी मेथी को ड्राई रोस्ट करके इसमें डाल दी हूँ। और ये तो एकदम फाइनल टच हो गया है। कितना मज़ेदार है, बहुत ही मज़ेदार बनती है ये चिकन। कभी आप लोग भी इस चिकन को ट्राई करिएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा और बाहर का खाना भूल जाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये है आज का डिनर मेरा बन गया है। और ये यहाँ पे मैंने पापा और आतिफ आहाना और मेरे हस्बैंड को सबको दे दी हूँ कि चलो आप लोग खाना खाने बैठ जाओ। और मेरा थोड़ा सा बाकी है तो मैं वो बना लेती हूँ क्योंकि अगर रोटी ठंडी हो जाएगी तो अच्छा नहीं लगेगा। तो ये लोग तो खा के बोल रहे थे कि बहुत ही मज़ेदार बने हैं। जब मैं खाऊंगी तब मुझे पता चलेगा। यहाँ पे मैंने इन लोगों को दे के फिर से मैं किचन में चली गई थी क्योंकि कुछ रोटी बनने में बाकी था। तो यहाँ पे मैं वही रोटी बना रही हूँ और उसके बाद में मेरा जब यहाँ पे हो जाएगा उसके बाद मैं खाने के लिए जाऊँगी।
और मेरा हो गया है काम और मैं अभी बैठ गई हूँ खाना खाने। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही टेस्टी बनी है खाना। और मुझे लग रहा था, मैं डर से नान रोटी नहीं बनाती थी क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं नहीं बना पाऊँगी, लेकिन मतलब हिम्मत करके आज बना ली तो बहुत ही अच्छा बना है और बहुत ही सॉफ्ट बनी थी। और मैंने तो यहाँ पे आटा को 30 मिनट्स तक रेस्ट करने के लिए रखी थी, तो मैं बाद में मुझे पता चला अगर इसको 1 घंटे या 2 घंटा रखती तो और भी अच्छा रोटी बनती। उसके बाद खाना खाने के बाद मैंने किचन में आ गई हूँ और किचन को साफ़ सफाई कर रही हूँ। किचन तो एकदम फैला हुआ था। और यहाँ पे देखिए डिनर करने के बाद जो सब बर्तन हुई थी वो भी मैं हाथ हाथ में धो रही हूँ क्योंकि सुबह मुझे काम थोड़ा कम लगेगा। और यहाँ पे कैबिनेट को थोड़ा सा मतलब क्लीन कर ली। और आज का वीडियो इतना सा ही है, आशा करती हूँ कि आप लोगों को अच्छी लगी है। फाइनली आज के दिन का काम मेरा ख़त्म हुआ और आज के लिए इतना ही है। और अल्लाह हाफिज़।